Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हमारा चैप्टर रहेगा राजस्थानी वेशभूषा, जिसमें हम पुरुषों के वस्त्र पढ़ेंगे, महिलाओं के वस्त्र पढ़ेंगे। इसके अलावा आदिवासियों के जो वस्त्र हैं वह भी हम पढ़ने वाले हैं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर, क्योंकि यहाँ से प्रश्न जो है वो पूछा ही जाता है। एक क्वेश्चन जो है वो राजस्थानी वेशभूषा और एक क्वेश्चन जो है वो आभूषण से संबंधित जो है वो आता ही है। ठीक है, तो देखिए किसी भी क्षेत्र की जो वेशभूषा होती है वह निर्भर करती है वहां की जलवायु पर, वहां की संस्कृति पर। ठीक है, वेशभूषा को देखकर ही पता लगाया जा सकता है कि ये इंसान जो है वो किस क्षेत्र से संबंधित है, इसका कल्चर जो है वह कैसा है। ठीक है, क्योंकि राजस्थान की यदि संस्कृति देखेंगे तो यहाँ के वस्त्रों को देखकर ही पता लगाया जा सकता है। वस्त्र ही इस प्रकार के होते हैं रंग बिरंगे। यहाँ पर आपको राजस्थान में जो वस्त्र मिलेंगे उनमें सबसे ज्यादा जो है लाल रंग जो है आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। यहाँ तक कि लाल रंग में भी जो कई वैरायटी होती हैं वो आपको यहाँ देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो सबसे ज्यादा जो वेशभूषा निर्भर किस पर करती है? जलवायु और कल्चर पर निर्भर करती है। यदि आप जम्मू कश्मीर साइड में जाएंगे तो वहां आप जाकर देखेंगे कि वहां का पहनावा अलग है। वो लोग जो हैं वो सर से लेकर पैर तक जो है वह बिल्कुल ढके हुए कपड़े पहनते हैं, क्योंकि वहां का मौसम ही ऐसा है, वहां पर अत्यधिक सर्दी पड़ती है। तो वहीं हम साउथ में अगर देखेंगे तो वहां का जो है कल्चर भी अलग है और वहां के कपड़े जो है वह भी आपको अलग देखने को मिलते हैं। ठीक है, अधिकतर वहां आपको कॉटन के कपड़े जो है महिलाएं धारण करती हैं, वहां पुरुष भी धारण करते हैं। तो लोगों के वस्त्रों को देखकर पता लगाया जा सकता है कि इनकी संस्कृति कैसी होगी, ये लोग कैसे जीवन यापन करते होंगे, किस तरीके के एरिया में ये लोग रहते होंगे। ठीक है, राजस्थानी जो वस्त्र हैं इनको देखकर ही पता लगाया जा सकता है कि ये इंसान जो है किस क्षेत्र से संबंधित है। मान लीजिए राजस्थान का कोई व्यक्ति जो है इन्हीं कपड़ों को धारण करके साउथ में जाता है तो साउथ के लोग जो हैं वो सीधा देखकर ये बता देंगे कि ये तो राजस्थान से आया है, क्योंकि इसके वस्त्र जो है, इसका कल्चर जो है वह वहां से मिलता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम पुरुषों के वस्त्र को पढ़ेंगे। सबसे पहले देखिए पगड़ियां। तो पगड़ी जो कि सर पर धारण की जाती है, तो वस्त्रों में पगड़ी जो है वो सबसे महत्वपूर्ण स्थान रखती है, क्योंकि अपने गौरव की रक्षा के लिए आज भी राजस्थान में एक जो कहावत है वह प्रचलित है कि पगड़ी की लाज रखना। आपने ये लाइन सुनी होगी, क्योंकि पगड़ी जो है वो आपको बहुत तेज धूप से ही नहीं बचाती है, बल्कि व्यक्ति की सामाजिक स्थिति, धार्मिक भावना इसको भी व्यक्त करती है। जहाँ पर शादी ब्याह हम देखते हैं और भी उत्सव देखते हैं तो वहाँ सम्मान देने की जो प्रथा है वह है कि पगड़ी जो है वह पहनी जाती है। ठीक है, आज भी प्रथा प्रचलित है। विवाह में तो आप देखते ही हैं कि किस तरीके से अलग तरीके की पगड़ी जो है धारण की जाती है। दशहरे पर देखेंगे आप अलग तरीके की पगड़ी होगी, होली के अवसर पर देखेंगे रंग बिरंगी पगड़ी आपको पहने हुए देखे मिलेंगे। तो राजस्थान में त्योहार उत्सव के अनुसार जो है वो पगड़ियां धारण की जाती हैं और कई लोग जो हैं वह सामाजिक स्थिति को देखकर जो है हमेशा जो है पगड़ी पहनते हैं। ठीक है, गांव में यदि आप देखेंगे कोई भी त्योहार नहीं होगा और कोई भी इस तरीके का मौसम नहीं होगा, फिर भी वो लोग ये पहने हुए होते हैं। ये सम्मान होता है एक तरीके का और इसीलिए ये लाइन जो है वह है हमेशा से जानी जाती है कि पगड़ी की लाज रखना। तो देखिए पगड़ियां जो हैं इसको भी अन्य नामों से पुकारा जाता है। कौन-कौन से नाम जो है पगड़ियों के हैं वो देखिए आप, अटपटी, अमरशाही, उदयशाही, शिवशाही, विजयशाही, खंजरशाही, स्वरूपशाही, भीमशाही, शाहजहानी और अरसी शाही। ये सभी क्या हैं? पगड़ियों के नाम हैं। ठीक है, इनको कैसे याद रखोगे? बहुत ही आसान है। एक तो आपको दो या तीन बार इनको बोलना है, जैसे मैंने अभी बोला है। दूसरा क्या है कि अटपटी और खंजर शाही, इसको आप याद रख लें। अटपटी और खंजर शाही जो है वह क्या है? पगड़ी का अन्य नाम है। और जो राजा महाराजा रहे थे तो उनके समय उनके द्वारा जो पगड़ियों के नाम रखे गए, जैसे अमर सिंह के नाम पर अमर शाही पगड़ी रख दी गई, उदय सिंह के समय उदय शाही पगड़ी, शिव सिंह के समय शिव शाही पगड़ी, विजय सिंह के समय विजय शाही पगड़ी, वहीं जो राजा स्वरूप सिंह थे उनके समय जो है स्वरूप शाही पगड़ी, भीम सिंह के समय भीम शाही पगड़ी, पगड़ी जो है, और शाहजहानी, उसके बाद अरि सिंह के समय अरसी शाही पगड़ी। तो ये नाम जो है वो राजाओं ने अपने समय में पगड़ियों के नाम इस तरीके के रख दिए। ऐसे भी आप याद रख सकते हो, राजाओं के नाम याद रख सकते हो, अमर सिंह, उदय सिंह, शिव सिंह, विजय सिंह, स्वरूप सिंह, भीम सिंह, ठीक है, अरसी, अरि सिंह। ऐसे आप नाम भी याद रखोगे तो पगड़ी के जो नाम है वो आपको ध्यान में आ जाएंगे। अभी से ही माइंड में ये चीज बैठा लो कि मैम ने जो है पगड़ी के जब नाम हमें बताए थे तो हमें राजाओं के नाम जो है याद करवाए थे। ठीक है, और अटपटी और खंजर शाही, तो अटपटी तो किसी का नाम नहीं होता है, तो अटपटी और खंजर शाही इन दो शब्दों को आप याद रखें। ये पगड़ी के प्रकार हैं और एग्जाम में आपके ये पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा पगड़ी का अन्य नाम नहीं है, ऐसे पूछा जाएगा। तो यहाँ पर अन्य नाम जो है वह दे दिया जाएगा किसी भी, जैसे कि राम शाही पगड़ी बीच में आपके दे दी जाए और तीन नाम इनमें से ले लिए जाएं और पूछा जाए इनमें से पगड़ी का कौन सा प्रकार नहीं है या पगड़ी का इसमें से कौन सा नाम नहीं है, ठीक है, ऐसे ध्यान में रखें। दो तीन बार आप बोलेंगे यही चीज तो आपको ध्यान में आ जाएगी। इसके अलावा देखिए कि पगड़ी जो है वह विभिन्न अवसर पर विभिन्न तरीके की पगड़ी धारण की जाती है। तो यहाँ विवाह के अवसर पर जो पगड़ी पहनी जाती है उसे कहते हैं मोठड़े की पगड़ी, ठीक है। विवाह पर क्या बनती है? मिठाई बनती है, ठीक है। मिठाई सभी खाते हैं शादी में, तो शादी के अवसर पर मिठाई यानी मोठड़े, ऐसे याद हो जाएगा, ठीक है। ऐसे आप इसको ध्यान में रखें, विवाह के अवसर पर मोठड़े की पगड़ी। उसके बाद दशहरे के अवसर पर पहनी जाने वाली पगड़ी मदील की पगड़ी कहलाती है। मदील कैसे याद रखेंगे आप? दा से दशहरा, और मदील में देखिए बीच में क्या आ रहा है? दा आ रहा है, ठीक है, ऐसे याद हो जाएगी। युद्ध के समय पहनी जाने वाली पगड़ी केसरिया पगड़ी कहलाती है। तो ये आप जानते हो, जब मैंने आपको पढ़ाया था शाका, जौहर, केसरिया, ठीक है, तो उस वक्त भी ये बताया था कि केसरिया जब होता है तो युद्ध भूमि में युद्ध करने के लिए निकल पड़ते हैं, तो उस वक्त केसरिया पगड़ी जो है वह सर पर धारण की जाती है, ठीक है। युद्ध के समय पहनी जाने वाली पगड़ी केसरिया पगड़ी कही जाती है। फूल पत्ती की छपाई वाली पगड़ी जो कि होली के अवसर पर पहनी जाती है। तो ये चारों जो नाम है वो आप याद में रखेंगे कि मोठड़े की पगड़ी मिठाई से विवाह के अवसर पर, मदील की पगड़ी जिसमें दा जो है आपके वर्ड आया है दशहरे के अवसर पर, युद्ध के समय केसरिया पगड़ी, फूल पत्ती की छपाई वाली पगड़ी होली के अवसर पर पहनी जाती है। तो आपको याद हो गया होगा पगड़ियों के अन्य नाम और किस अवसर पर कौन सी पगड़ी पहनी जाती है। उदयपुर की पगड़ी जो कि चपटी होती है, और देखिए मेवाड़ की जो पगड़ी होती है वह सबसे ज्यादा प्रसिद्ध मानी जाती है, ठीक है। तो उदयपुर की जो पगड़ी होती है कैसी होती है? चपटी होती है। वहीं पर जयपुर की पगड़ी होती है खूंटेदार। तो मेवाड़ की जहां पर पगड़ी मशहूर है वहीं जोधपुर का साफा बहुत मशहूर है, ठीक है। ये थोड़ा ध्यान में रख लेना कि जोधपुर का साफा जो है वो है फेमस है, वहीं पर मेवाड़ की जो पगड़ी है वह फेमस है। अब देखिए नोट में मैंने क्या लिखा है कि मेवाड़ के महाराणा की पगड़ी बांधने वाला व्यक्ति छापदार कहलाता था, ठीक है। ध्यान में रखें कि मेवाड़ के महाराणा को जो पगड़ी बांधता था उस व्यक्ति को क्या कहते थे? छाबदार। पूछा जा सकता है एग्जाम में ये क्वेश्चन।
नेक्स्ट देखिए, हमने सर की बात कर ली, अब हम अंग की बात करेंगे कि क्या पहना जाता है पुरुषों के वस्त्रों में। अंग रखी, जिसे हम अंगरक्षी भी कहते हैं, तो अंग यानी शरीर और रक्षी यानी रक्षा करने वाला, तो अंग की रक्षा करने वाला वस्त्र शरीर के ऊपरी भाग में पहना जाता है अंगरखी। एक तो ये लाइन ध्यान में रखें, कहाँ पहना जाता है? शरीर के ऊपरी भाग में पहना जाने वाला वस्त्र है अंगरखी। तो जो आम जन होते हैं वह भी इस वस्त्र को पहनते हैं, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया तो इस अंगरखी के भी बहुत सारे नाम जो हैं वो आने लगे, ठीक है। कई जो हैं वो अपने अपने तरीके से जो है नाम पुकारने लगे। तो इस अंगरखी के भी अन्य नाम हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं। इसे बुख्तरी कहते हैं, तनसुख, दुताई, गाबा, गदर, गिरजाई, कानो, डगला आदि नामों से भी जाना जाता है। तो इसको एक जो गाना है उस तरीके से आप ध्यान में रख लें, गाने की तरह ही इस लाइन को आप गा लें कि बुख्तरी, तनसुख, दुताई, गाबा, गदर, गिरजाई, कानो, डगला, ऐसे आप याद रख सकते हैं, ठीक है। अंगरखी के ये अन्य नाम है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है पगड़ी के जो अन्य नाम और अंगरखी के अन्य नाम में, ठीक है। पगड़ी के नामों में मैंने राजाओं के जो नाम है वो बताए थे, जो कि आपको यहाँ पर नहीं मिलेंगे। क्या होता है कि एग्जाम में जब क्वेश्चन आता है तो ये सारी चीजें मिक्स हो जाती हैं कि हमने अंगरखी पढ़ा था या पगड़ी पढ़ा था, लेकिन मैंने आपको यहाँ क्लियर कर दिया है कि पगड़ियों के जब आप अन्य नाम पढ़ेंगे तो वहां आपको राजाओं के नाम जो है उसके साथ शाही वर्ड जो है वह आपको मिलेगा, ठीक है, जो कि आपको यहाँ नहीं मिल रहा है। तो ऐसे भी थोड़ा सा ध्यान में आ जाएगा कि बुख्तरी, तनसुख, दुताई, गाबा, गदर, गिरजाई, कानो, डगला, ये सभी अंगरखी के ही अन्य नाम हैं। तो ये ऊपर पहना जाता है अंगरखी। नेक्स्ट देखिए, खेस, पामड़ी और साल, ये भी ऊपर ही ओढ़ा जाता है। खेस वही जो मोटा होता है, गांव में आपने अक्सर देखा होगा बुजुर्गों को हमेशा खेस धारण करते हुए, जहां सर्दियां पड़ती हैं वो लोग खेस ओढ़ते हैं। साल जो है साल ओढ़ी जाती है। पामड़ी जो है वो ध्यान में रखें, खेस, पामड़ी, साल शरद ऋतु में कंधों पर डाला जाने वाला वस्त्र है। फिर देखिए चौगा। चौगा क्या होता है? चौगा जो है वह अंगरखी के ऊपर पहना जाने वाला भड़कीला वस्त्र होता है। जैसे कि हम जानते हैं कि शर्ट के ऊपर जो है वो कोट पहना जाता है, ठीक है, जिससे कि बहुत अच्छा जो है वह लुक लगता है। उसी तरीके से जो अंगरखी है जो कि शरीर के ऊपर पहना जाता है उसके भी ऊपर एक वस्त्र धारण किया जाता है जो कि बहुत ही भड़कीला होता है, तो उसे कहा जाता है चौगा, ठीक है। तो उसके बाद देखिए जामा।
चौगा जामा, ये भी ऊपर ही पहना जाने वाला वस्त्र है, जिसमें ऊपर चोली होती है और नीचे घेर जो घुटनों तक आता है। तो आपने मूवी मूवीज वगैरह में देखा होगा कि जो राजा होते थे वो इस तरीके के कपड़े पहनते थे। उनके शरीर के ऊपरी भाग में जो वस्त्र होता था तो वहां ऊपर चोली जैसा आपको दिखाई देता था और नीचे घेर होता था, ठीक है, और जो कि घुटनों तक आता है। तो आपने देखा होगा कई मूवीज में राजाओं को ये पहने हुए, तो वही है, उसी से आप ये याद रखें। तो हमने देखा ऊपर जो वस्त्र पहने जाते हैं, जिसमें हमने देखा अंगरखी है, अंगरखी के ऊपर चौगा पहना जाता है, खेस और साल पामड़ी ओढ़ी जाती है, और चौगा जो है अंगरखी के ऊपर पहना जाने वाला भड़कीला वस्त्र है, ठीक है। वहीं जामा जो है कैसा होता है, जिसमें ऊपर चोली और नीचे घेर होता है। नेक्स्ट देखिए पायजामा। पायजामा ये तो आपको देखने से ही पता लग रहा है कि नीचे पहना जाने वाला वस्त्र है। अंगरखी, चौगो और जामे के नीचे कमर व पैरों में पहना जाने वाला वस्त्र पायजामा कहलाता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कैसे प्रश्न जो है वो आ जाएगा कि अंगरखी, चौगो और जामा और पायजामा, तो इनमें से कौन सा नीचे का वस्त्र है, यानी कमर से नीचे पहने जाने वाला वस्त्र है, ठीक है। अब यदि आपने जामा भी नहीं सुना होगा, चौगो भी नहीं सुना होगा, तब आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि पायजामा ये तो है कमर से नीचे पहना जाने वाला, लेकिन हो सकता है कि चौगो और जामा भी ना हो, ऐसा हो सकता है, ठीक है। लेकिन हमने अब ये पढ़ लिया है कि अंगरखी ये भी ऊपर पहना जाता है, चौगो ये इसके ऊपर पहना जाता है, और जामा जामा जो कि ऊपर ही पहना जाता है, ठीक है। पायजामा जो है जो कि नीचे पहना जाता है, जो कमर व पैरों में पहना जाने वाला वस्त्र है। नेक्स्ट देखिए कमरबंद। कमरबंद जामा या अंगरखी के ऊपर कमर पर बांधा जाने वाला वस्त्र। तो कमरबंद क्यों बांधा जाता था? क्योंकि राजपूतों में विशेषकर ये चीज देखने को मिलती है, कमर में वो लोग कटार या तलवार जो है वह रखते थे, तो जामा या अंगरखी के ऊपर जो है कमर पर बांधते थे कमरबंद, और इसमें अपना हथियार रखते थे। नेक्स्ट देखिए बिरजस या ब्रीचेस, चूड़ीदार पजामे के स्थान पर काम में लिया जाने वाला वस्त्र। तो चूड़ीदार पजामे के स्थान पर क्या पहना जाता है? ब्रीचेस, ठीक है। नेक्स्ट देखिए घूघी।
तो कई तो ऐसे होंगे जिन्होंने पहली बार ये शब्द सुने होंगे, लेकिन कोई बात नहीं, आप इन्हें दो तीन बार देखेंगे तो बिल्कुल ये ऐसे लगेंगे जैसे कि ये सब आपने ही लिखे हैं। देखिए, एक तो आपको मैं ये नोट्स जो है वो इस तरीके से बनाकर दे रही हूँ कि आपको यहाँ कोई भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। आपको तो यहाँ समझना है और डायरेक्ट इनको पढ़ना है, ठीक है? क्योंकि आप कहीं भी देखेंगे आपको खुद के हैंड रिटन नोट्स जो हैं वो कोई भी नहीं उपलब्ध करवाएगा। तो इसका आप भरपूर फ़ायदा उठाइए, बहुत अच्छे से इनको पढ़िए। एक विशेष प्रकार का ऊन से बना वस्त्र जो सर्दी से बचाव हेतु सिर पर ओढ़ी जाती है, ठीक है? घूघी क्या होता है? एक तो ये किससे बना होता है? ऊन से बना होता है। कहाँ पर ओढ़ा जाता है? सिर पर ओढ़ा जाता है, ताकि सर्दी से बचाव हो सके। फिर देखिए, पुरुषों के वस्त्र में ही है आत्म सुख। प्राय तेज सर्दी में ओढ़ा जाने वाला रुईदार वस्त्र आत्म सुख कहलाता है, ठीक है? ये कैसा वस्त्र है? रुईदार वस्त्र है, जो बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती है तब इसे ओढ़ा जाता है। तो ये जो वस्त्र हैं ये राजस्थानी वस्त्र हैं, लेकिन वर्तमान में यदि आप देखेंगे तो जो लोग वाग हैं वो क्या पहनने लगे हैं? पैंट शर्ट जो है वह धारण करने लगे हैं, ठीक है? लेकिन फिर भी जो लोग इन कपड़ों को धारण करता है तो उनकी अलग ही इमेज बनती है। कोई भी विवाह के अवसर पर यदि इन वस्त्रों को धारण किया जाता है तो सभी की आँखें जो हैं वह उन्हीं को देखती हैं, ठीक है? तो यहाँ पर कुछ वस्त्र ऐसे हैं जो कि आपको केवल गाँव में ही देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट देखिए पछेवड़ा। पछेवड़ा क्या होता है? यह भी सर्दी से बचाव हेतु मोटे सूती कपड़े से बना वस्त्र होता है जो कि ग्रामीण क्षेत्रों में ओढ़ा जाता है। ध्यान दें इसे कि पछेवड़ा जो है वह ग्रामीण क्षेत्रों में ओढ़ा जाने वाला मोटा सूती कपड़े से बना वस्त्र होता है जो कि सर्दी से बचाता है, ठीक है। अब देखिए एक और क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर बन जाएगा। क्या बन जाएगा कि सर्दी में ओढ़ा जाने वाला इनमें से कौन सा वस्त्र नहीं है? ऑप्शन क्या रहेंगे कि पूछ लिया जाए खेस, जामा, आत्म सुख और पछेवड़ा, ठीक है। तब आप आंसर क्या लिखेंगे कि ग्रामीण क्षेत्रों में ओढ़ा जाता है पछेवड़ा सर्दी से बचाव हेतु। नेक्स्ट देखें कौपीन। कौपीन जो कि सन्यासियों द्वारा पहना जाने वाला वस्त्र है, ठीक है। कौपीन जो है वह सन्यासियों द्वारा पहना जाने वाला वस्त्र है। नेक्स्ट देखिए अमोवा। ये क्वेश्चन जो है वो आपके पूछा जा चुका है, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है वो कई बार आ चुका है, फर्स्ट ग्रेड में भी आ चुका है ये क्वेश्चन कि शिकारियों द्वारा पहना जाने वाला वस्त्र कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है? अमोवा कहलाता है।
प्राचीन काल में शिकारियों द्वारा पहने जाने वाला वस्त्र इसकी खाकी रंग से मिलती जुलती रंगत होती है। तो यह खाकी रंग जैसा दिखाई देता है। और कौन पहनता है इसको? इसको शिकारी पहनते हैं, ठीक है। पुराने टाइम में शिकारियों द्वारा पहना जाने वाला वस्त्र क्या कहलाता था? अमोवा कहलाता था। फिर देखिए बावरा, बंधेज कला द्वारा पाँच रंगों में रंगा गया साफा। तो आपने बंधेज जो है वह देखा होगा, बंधेज की चुनरी देखी होगी, तो उसी पैटर्न में पाँच रंगों में रंगा गया साफा जो है वो बावरा कहलाता है, ठीक है। याद रखना है यहाँ पर कितने रंगों का प्रयोग किया जाता है? पाँच रंगों का। तो पाँच रंगों में रंगा जाता है बावरा। राजशाही साफा, ये केवल एक रंग से ही तैयार किया हुआ साफा होता है। तो आपको दिखाई देंगे बंधेज का कला का साफा, दूसरा आपको राजशाही साफा जो है यह दिखाई देगा। तो इनको देखने से ही पता लग जाता है क्योंकि ये एक रंग का है, एक ही रंग में रंगा हुआ है, तो ये राजशाही साफा है। और जहाँ पर पाँच रंगों से रंगा गया साफा है तो वह क्या कहलाता है? बावरा कहलाता है। फिर देखिए मोठरा, दो बार रंग निकाल कर बंधेज किया गया साफा मोठरा कहलाता है, ठीक है। दो बार, यहाँ पर कितने रंग? दो बार रंग निकालकर बंधेज किया गया साफा मोठरा कहलाता है। पाँच रंग में बावरा, एक रंग का राजशाही और दो रंग का मोठरा, ठीक है। तो यहाँ हमने पुरुषों के वस्त्र जो हैं वह बहुत अच्छे से पढ़ लिए हैं। विशेषकर आप जो हैं वो पगड़ी जो है उनके प्रकार जो हैं, जो उनके नाम हैं अन्य, वो आप ध्यान में रखेंगे। फिर देखिए पुरुषों में ही अगला है भील पुरुषों के वस्त्र। तो भीलों में भी वस्त्र जो है वह भी आपको अलग-अलग तरीके के दिखाई देंगे। सबसे पहले है पोतिया। पोतिया ये एक मोटा सा कपड़ा होता है, भील पुरुषों द्वारा पगड़ी के स्थान पर बांधा जाने वाला मोटा वस्त्र, ठीक है। तो यहाँ ये एक मोटा वस्त्र होता है जो कि पगड़ी के स्थान पर पहना जाता है और जिसे भील पुरुष पहनते हैं। नेक्स्ट देखिए ठेपाड़ा। तो यहाँ पर आपको तीन तरीके के ही आपको वस्त्र दिखाई देंगे। एक तो सर पर पहन लिया है भील लोगों ने। नेक्स्ट देखिए ठेपाड़ा, जो कि भील वर्ग द्वारा पहनी जाने वाली तंग धोती होती है। एक तो धोती कौन सी होती है जो आपने अपने आसपास गाँव में यदि आप गए होंगे वहाँ देखी होगी, जो बुजुर्ग होंगे जो धोती पहनते हैं तो वह थोड़ी सी ढीली होती है। लेकिन ये जो है भील वर्ग, ये बहुत ही तंग यानी बहुत ही कसी हुई टाइट धोती जो है वह पहनते हैं, उसे ठेपाड़ा कहा जाता है।
खोयतू, लंगोटिया भीलों द्वारा कमर पर बांधी जाने वाली लंगोटी, ठीक है? तो लंगोटी होती है ये खोयतू। तो यहाँ पर आदिवासी पुरुषों के द्वारा पहना जाने वाला वस्त्र कौन कौन से हैं? एक तो सर पर पोतिया, उसके बाद ठेपाड़ा और खोयतू। नेक्स्ट देखिए, अभी हम महिलाओं के वस्त्रों के बारे में पढ़ेंगे, उससे पहले हम आदिवासी महिलाओं के वस्त्रों को देख लेते हैं। तो देखिए, कटकी जो अविवाहित लड़कियों की ओढ़नी होती है उसे कटकी कहा जाता है। इसमें छपने वाले अलंकरण को पावली और छपी ओढ़नी को पावली भांत की ओढ़नी कहते हैं, ठीक है। तो कटकी जो है किसे कहा जाता है, ये नहीं पूछेगा कि इसके अलंकरण को या छपी ओढ़नी को क्या कहते हैं, सिर्फ इतना पूछा जाएगा कटकी जो है किसका वस्त्र है, ठीक है, पुरुषों का वस्त्र है या महिलाओं का वस्त्र है, तो यह आदिवासी महिलाओं का वस्त्र है। तो क्वेश्चन इस टाइप से भी पूछा जाएगा यहाँ से कि आदिवासी महिलाओं के द्वारा पहना जाने वाला वस्त्र इनमें से कौन सा नहीं है, जब आपको इनमें से आंसर देने होंगे। नेक्स्ट देखिए, कैरी भात की ओढ़नी कौन पहनता है? ये आदिवासी महिलाएं पहनती हैं। उसी तरीके से तारा भात की ओढ़नी, लहर भात की ओढ़नी, तो ये सभी ओढ़नियां जो हैं वो आदिवासी महिलाओं के द्वारा पहनी जाने वाली ओढ़नी है। तो कैरी भात की ओढ़नी क्या होती है थोड़ा सा इनको जान लें, क्योंकि एग्जाम में ये तो नहीं पूछा जाएगा कि इसके किनारे व पल्लू पर कैरी तथा इसकी जमीन पर ज्वार भात जैसी बिंदियां होती है, कोई नहीं पूछेगा इसकी डेफिनेशन, इतना पूछेगा कैरी भात की ओढ़नी जो है वह आदिवासी महिलाओं के द्वारा पहनी जाती है। नेक्स्ट देखिए, तारा भात की ओढ़नी, इसकी जमीन भूरी लाल तथा इसके किनारों पर छोर काले रंग का तारों जैसा कोण होता है, ठीक है। जमीन का मतलब क्या है, जो उसका बेस है ओढ़नी का, यानी ये वाला, ठीक है। तो इसकी जमीन जो है वो भूरी लाल और इसके किनारों पर छोर काले रंग का तार जैसा, तारे जैसा कोण होता है, ठीक है। तो इसे तारा भात की ओढ़नी कहते हैं। फिर देखिए लहर भात की ओढ़नी, तो ज्वार भात जैसी बिंदियों जैसे निर्मित लहरियां जो है वो बनाई जाती हैं, जिसे लहर भात की ओढ़नी कहते हैं। कौन पहनता है इसे? आदिवासी महिलाएं। जामसाई साड़ी स्त्रियां विवाह के अवसर पर पहनती हैं। आदिवासी महिलाओं में साड़ी जो है पहनी जाती है जो कि जामसाई साड़ी कहलाती है, जो वह विवाह के अवसर पर पहनती हैं। ज्वार भात की ओढ़नी, इसके सफेद जमीन पर छोटी छोटी ज्वार के दानों के समान बिंदियां निर्मित होती हैं। जिस तरीके की लहर भाती जो ओढ़नी होती है उसी तरीके से ज्वार भात की ओढ़नी होती है। तो देखिए दोबारा से देख लीजिए कि आदिवासी महिलाओं के वस्त्र में देखिए ओढ़नी के प्रकार आपको देखने को मिलते हैं। एक कटकी जो कि अविवाहित लड़कियां ओढ़ती हैं, वहीं कैरी भात की ओढ़नी, तारा भात की, लहर भात की और ज्वार भात की ओढ़नी जो है यह पहनी जाती है आदिवासी महिलाओं के द्वारा। और जामसाई साड़ी जो है ये विवाह के अवसर पर पहनती हैं। तो यहाँ पर आदिवासी महिलाओं के वस्त्र जो हैं वह हमने पढ़ लिए हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम महिलाओं के वस्त्रों की बात करेंगे कि जैसे हमने पुरुषों के वस्त्रों के बारे में बात की कि पुरुष जो हैं वह विभिन्न अवसरों पर अलग-अलग तरीके की पगड़ी पहनते हैं, अलग-अलग तरीके के वस्त्र पहनते हैं। तो उसी तरीके से जो महिलाएं हैं वह भी ऐसे जो परिधान है वस्त्र धारण करती हैं विभिन्न अवसरों पर। तो नेक्स्ट वीडियो में हम यहाँ से पढ़ेंगे। जब तक मैंने आपको पढ़ाया है उसको आप दो या तीन बार जो है वो वीडियो को देखें, नोट्स जो हैं उन्हें पढ़ें, नोट्स जो हैं वह उनको रखकर ना बैठें, क्योंकि यदि जो वीडियो पढ़ाया जाता है उसको आप देख लेते हैं और फिर नोट्स से पढ़ते हैं तो वो चीज़ें आपको याद हो जाती हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.